हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग सब अच्छे होंगे दोस्तों। तो एक बार फिर नई वीडियो के साथ आए दोस्तों। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं, ज़्यादा समय नहीं लेंगे आपका आज। तो आज हम बताते हैं आपको hammer के बारे में। आज hammer के लिए मतलब एक वीडियो बनाई है हमने hammer के ऊपर। तो उस, उस वीडियो में आज हम आपको बताएँगे hammer किस तरीके से रिपेयर करी जाती है, कि क्या इसके अंदर फॉल्ट है, किस तरीके से इसको ठीक करें। अगर आप चाहें तो अपने घर पर भी ये hammer वगैरह का रिपेयरिंग का जो काम है वो आसानी से कर सकते हैं। तो इसी के ज़रिए जो है आप हमारी वीडियो देखने के बाद आसानी से रिपेयर कर सकते हैं अपने घर पर ही, अपनी hammer, अपने जो टूल्स वगैरह हैं वो अच्छे से रिपेयर कर पाते हैं, क्योंकि जो हमारी वीडियो है पूरी जानकारी इसमें मिल जाती है आपको। तो चलिए दोस्तों, इसमें हमने चेक किया है, इसके अंदर वायर वायर वगैरह लगा के इसको चेक करते हैं। तो इसमें जो इसकी जो कंटिन्यूटी है वो बराबर तरीके से बोल नहीं पा रही है। तो इसमें चलिए हम चेक करते हैं इसके अंदर क्या फॉल्ट है, किस वजह पे ये फॉल्ट आया है। तो ये लोकल है, ये बीस एम एम की hammer है हमारी। ये लोकल मतलब चाइना वाली मशीन है, लोकल में सस्ते रेंज की है। तो इसमें देखते हैं किस तरीके मतलब ये फॉल्ट जो है किस किस वजह पर आया है और ये फॉल्ट किस तरीके से मतलब रिपेयर किया जाएगा, उसके बारे में पूरी जानकारी देके जाएंगे। तो, तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को एंड तक देखें और चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें हमारा, ताकि इससे रिलेटेड जितनी वीडियो आती हैं आप लोगों तक आसानी से पहुँच जाएँ। तो सबसे पहले हमें करना क्या है, इसकी जो वायर वगैरह हम सबसे पहले वो चेक करेंगे। जैसे कि हम हर वीडियो में बना बताते हैं आपको, वायर और जो इसका स्विच है वो चेक करेंगे। कभी-कभी ऐसा होता है छोटे से फॉल्ट की वजह से ही बड़ा फॉल्ट बन जाता है। तो सबसे पहले हम इसकी जो वायर है जो स्विच में डायरेक्ट लगी हुई है, क्योंकि स्विच तक हमारी जो वायर आती है, जो मेन वायर है हमारी, इसको चेक करेंगे सीरीज की मदद से। अगर सीरीज से आप नहीं चेक करना चाहते तो इसकी डायरेक्ट बोर्ड में वायर लगाने के बाद में बल्ब होल्डर के ज़रिए आपकी जो स्विच तक वायर मेन आ रही है, इस यहाँ तक जो है चेक करनी है। चेक किस तरीके से करनी है वो चीज़ हम आपको बताएंगे। देखिए आप, तो जो इसका स्विच है, हम इसकी वायर हमने चेक की है, लेकिन एक बार फिर भी चेक करके हम आपको बताएंगे। अगर हमारी वायर होती है ठीक, अब उसके बाद में हम जो है ये देखिए आप, जो हमारी जो मेन लीड है वो भी बोल रही है। अब इसकी वायर है जो स्विच वगैरह ये भी ठीक था हमारा। अब इसकी जो जो feeld है हमारी वो नहीं बोल पा रही है। feeld के अंदर ऐसा क्या फॉल्ट हुआ जिसकी वजह से feeld हमारा जो आर्मेचर को करंट नहीं दे पा रही है। तो सबसे पहले हमने क्या किया, इसकी जो ओपन कर लिया, चार बोल्ट खोलने के बाद में हेड हमारा बाहर हो जाता है। अभी जो feeld है हम इसको चेक करेंगे, इसकी जो चार बोल्ट चारों तरफ लगे हुए हैं, किसी में दो बोल्ट होते हैं तो आमने सामने के लिए, लेकिन इसमें चारों चारों कोनों पर चार बोल्ट लगे हुए हैं ताकि feeld का जो बैलेंस है वो बना हुआ बना रहे। तो सबसे पहले हमें चार बोल्ट खोल लिए हैं इसके। तो ये हमें खोल के जो हमने चेक किया है, इसके अंदर जो वायर है एक लूज था, लूज पॉइंट था थोड़ा सा, जिसकी वजह से स्पार्क हो हो के जो है मतलब वो पत्ती जो है जल चुकी थी। तो हमने क्या किया, उसको जो पत्ती का मुंह हल्का सा दबा के थिम्बल और उसमें थोड़ा सा ग्रीस वगैरह लगाने के बाद में इसकी जो क्वान्टिटी कंटिन्यूटी है जो हमारी हमने चेक की है, ये बराबर तरीके से बोल रही है। अब बारी आती है इसकी फिटिंग, इसमें छोटा सा यही फॉल्ट था। तो कभी भी आपके सामने इस तरीके का फॉल्ट आता है तो चेक करने का हमने जो मेन तरीका आपको बताया है उसी तरीके से आपको चेक करना है। आपकी समझ में प्रॉपर तरीके से आ जाएगा कि हमारी मशीन में क्या फॉल्ट है, किस वजह से ये काम नहीं कर रही है। स्विच, वायर और कंटिन्यूटी, कंटिन्यूटी भी बहुत ज़रूरी है। अगर कंटिन्यूटी बराबर बड़ी तरीके से काम कर रही है तो फिर हमारा कार्बनों का फॉल्ट भी हो सकता है, आर्मेचर का भी फॉल्ट हो सकता है, उसको भी किस तरीके से ठीक किया जाता है। हमारी बहुत सारी वीडियो hammer के ऊपर बनी हुई हैं, तो हम भी हर वीडियो में अलग अलग फॉल्ट की वीडियो हम बनाते हैं, क्या कि किसी भी चीज़ में कोई भी फॉल्ट हो। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को आज इतना ही रहने देते हैं, अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Thank you very much.